दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए मटका बॉलीवुड यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस घंटे को ताकि आपको मिल सके बॉलीवुड से जुड़ी हर खबर सबसे पहले।
दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको अभिनेता Mithun chakraborty की 13 मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे में रिलीज़ हुई फ़िल्म चांडाल और Govinda की 12 जून उन्नीस सौ अट्ठानवे में रिलीज़ हुई फ़िल्म अचानक के Box office collection के बारे में बताएँगे। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं अचानक फ़िल्म के बारे में। दोस्तों, अगर हम अचानक फ़िल्म की बात करें तो ये फ़िल्म उन्नीस सौ अट्ठानवे में रिलीज़ हुई थी और ये एक एक्शन मिस्ट्री थ्रिलर फ़िल्म थी। इस फ़िल्म को नरेश मल्होत्रा ने डायरेक्ट किया था। इस फ़िल्म में Govinda और मनीषा कोइराला थे। अगर हम इस फ़िल्म के total world wide box office collection की बात करें तो तकरीबन पूरे वर्ल्ड में आठ करोड़ रुपए का Box office collection किया था और इस फ़िल्म ने इंडिया में तकरीबन चार करोड़ रुपए का Box office collection किया था और अचानक फ़िल्म को बनाने में तकरीबन चार करोड़ रुपए खर्च हुए थे और ये एक फ्लॉप फ़िल्म साबित हुई थी। तो चलिए दोस्तों, अब आपको बताते हैं चंडाल फ़िल्म के बारे में। दोस्तों, अगर हम चांडाल फ़िल्म की बात करें तो ये फ़िल्म भी उन्नीस सौ अट्ठानवे में रिलीज़ हुई थी और ये एक ड्रामा, कॉमेडी, एक्शन फ़िल्म थी। इस फ़िल्म को टी एल वी प्रसाद ने डायरेक्ट किया था। इस फ़िल्म में Mithun chakraborty, स्नेहा और असरानी थे। अगर हम इस फ़िल्म के total world wide box office collection की बात करें तो तकरीबन पूरे वर्ल्ड में सात करोड़ रुपए का Box office collection किया था। इस फ़िल्म ने इंडिया में तकरीबन चार करोड़ रुपए का Box office collection किया था और चांडाल फ़िल्म को बनाने में तकरीबन ढाई करोड़ रुपए खर्च हुए थे और ये एक सेमी हिट फ़िल्म साबित हुई थी। तो दोस्तों, आपको इन दोनों फ़िल्मों में कौन सी फ़िल्म ज़्यादा पसंद आई थी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मैं फिर मिलूंगा आपको एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you.